दोस्तों नमस्कार। दोस्तों आइए आज हम इस वीडियो में किसी भी स्थान विशेष पर जो जलवायु होती है या जो जलवायु पाई जाती है उसको प्रभावित करने वाले कौन-कौन से कारक हैं उसके बारे में चर्चा कर लेते हैं। जब हम जलवायु का अध्ययन करेंगे तो इन कारकों का बहुत ही महत्व होता है, क्योंकि हमें एक ही अक्षांश में कई प्रकार की जलवायु पाई जाती है। यानी कि हम अगर एक अक्षांश पर पूरब से पश्चिम की ओर जब हम किसी एक ही अक्षांश पर जब हम बढ़ते हैं तो वहाँ पर जलवायु में बदलाव पाया जाता है। जैसे कि आप देखते होंगे कि अफ्रीका में और अमेरिका में जहाँ पर भूमध्य रेखीय जलवायु पाई जाती है, यानी कि प्रतिदिन वर्षा होती है और वहाँ पर तापमान अधिक रहता है तथा बहुत ही सघन वन पाए जाते हैं। लेकिन उसी अक्षांश में यानी जीरो डिग्री में ही अमेरिका में कुछ पश्चिम बढ़ने पर वो जलवायु नहीं पाई जाती है। वहीं अफ्रीका में जो गिनी तट से जब हम जो अमेजन बे कांगो बेसिन है, उस कांगो बेसिन से पूरब की तरफ जब बढ़ते हैं तो वहाँ पर भी विषुवत रेखीय जलवायु या भूमध्य रेखीय जलवायु नहीं पाई जाती है। इसका कारण क्या है, तो इन्हीं कारणों को आज हम विस्तार से जान लेते हैं। तो कुछ महत्वपूर्ण कारण हमने बोर्ड पर लिख लिए हैं और इनके बारे में हम चर्चा करेंगे। तो दोस्तों आइए देखते हैं। सबसे पहले हमने जो कारण लिखा है जलवायु को प्रभावित करने वाला, वो है अक्षांशीय विस्तार। क्योंकि हमारी पृथ्वी पर जो हमारी पृथ्वी है, इस पर सूर्य का तापमान जो है वो जीरो डिग्री पर और तेईस अंश उत्तर और साढ़े तेईस अंश उत्तर और साढ़े तेईस अंश दक्षिण, इन्हीं अक्षांशों के बीच सूर्य हमेशा लंबवत होता है। तो इन अक्षांशों में जो है वो तापमान बहुत अधिक होना चाहिए, यानी कि बहुत अधिक होता ही है। और ये जो क्षेत्र है वो उष्णकटिबंधीय क्षेत्र पाया जाता है। लेकिन इन्हीं अक्षांशों में भी कहीं-कहीं पर जो है वो बर्फ़ भी जमी हुई पाई जाती है। तो उसके बारे में भी हमें यहाँ पर जो है वो इस वीडियो में पूरी तरीके से कंफर्म हो जाएगा कि क्यों वहाँ पर बर्फ़ जमी हुई मिलती है। तो दोस्तों आइए देखते हैं कि जैसे अक्षांशीय विस्तार का ये है कि हम जैसे ही ध्रुवों की तरफ बढ़ते हैं तो हमारे जो तापमान जो है उसमें कमी होती जाती है तथा तापमान के अनुसार ही वर्षा में भी कमी होती है। तो ये कमी लगातार नहीं होती है, क्योंकि तापमान सबसे अधिक लंबवत तो जीरो डिग्री पर ही सूर्य सबसे ज़्यादा चमकता है, लेकिन सबसे अधिक जो तापमान है वो उत्तरी विषुवत रेखा विषुवत रेखा के उत्तर कर्क रेखा और मकर रेखा इन दो रेखाओं के सहारे मिलता है। यानी कि सबसे अधिक तापमान या तो हमें विषुवत रेखा पर ना मिलकर कर्क रेखा पर या मकर रेखा पर जो है वो तापमान हमें अधिकतम मिलता है, क्योंकि वहीं दोस्तों जब हम इन रेखाओं से ऊपर बढ़ते हैं तो तापमान में कमी आ जाती है तथा मौसम में सर्दी बढ़ती जाती है। तो ये हमारा साढ़े छियासठ अंश उत्तर और साढ़े छियासठ अंश दक्षिण अक्षांशों के मध्य जो है वो शीतोष्ण जलवायु पाई जाती है और उसके ऊपर जो है वो शीत जलवायु पाई जाती है। तो ये मध्य का जो क्षेत्र है इसमें उष्णकटिबंधीय जलवायु तथा शीतोष्ण कटिबंधीय जलवायु और शीत जलवायु, इस तरीके से हमें अक्षांशों में जैसे जैसे वृद्धि होती जाती है तापमान में वैसे वैसे कमी होती जाती है। अगला हमारा पॉइंट है कि जल एवं स्थल अनुपात। तो दोस्तों हम जानते हैं कि हमारी पृथ्वी पर लगभग सत्तर परसेंट भाग में जो है वो पानी ही पानी है और शेष लगभग तीस प्रतिशत भाग पर जो है वो हमारी भूमि पाई जाती है। तो ये भूमि का और जल का जो अनुपात जिस तरीके से होगा उसी तरीके से किसी स्थान की जलवायु होगी। और जो स्थान सागर के पास होते हैं, जैसे कहीं पर यदि पृथ्वी पर किसी अक्षांश में सागर है और स्थल भाग है तो जो सागर के पास का भाग होगा वहाँ पर जलवायु जो है वो सम जलवायु होगी, यानी ना गर्मी कम होगी और सर्दी भी कम होगी। और जो स्थान दूर सागर से होते चले जाएंगे उनमें सर्दी अधिक होती चली जाएगी। तो इस तरीके से जल और थल का जो अनुपात है उससे भी हमारी जलवायु जो है वो प्रभावित होती है। और इसी जल और थल की वजह से ही हमारी एशिया में जो है वो तीन तरीके की जलवायु इन अक्षांशों के माध्यम में पाई जाती है। यानी कि जब हम तीस या चालीस अक्षांशों के मध्य देखते हैं तो यहाँ पर इधर चाइना तुल्य जलवायु और फिर इधर भूमध्य सागरीय जलवायु और बीच में जो है वो स्टेपी जलवायु तथा मरुस्थलीय जलवायु ऐसी पाई जाती है। तो इस तरीके से हम जलवायु का जब अध्ययन करेंगे तो हमें ये चीज़ें ध्यान में रखनी चाहिए कि स्थल और जल का जो अनुपात होता है वैसे ही जलवायु का भी प्रभाव होता है। जैसे विषुवत रेखा के सहारे ये जहाँ जहाँ द्वीप हैं वहाँ पर जो एक सी ही जलवायु पाई जाती है, लेकिन जब द्वीप स्थल भाग अधिक होता है अफ्रीका में और अमेरिका में तो वहाँ पर जलवायु में जो है वो विविधता पाई जाती है।
अगला हमारा पॉइंट है कि सागर तट से दूरी, यानी सागर तट से दूरी, जैसे कि कहीं पर यदि सागर है और इससे जैसे ही हम दूर चले जाएँगे वैसे ही जलवायु में परिवर्तन होता चला जाता है, क्योंकि सागरों के पास सागर से जो जलवाष्प उठती है उससे वर्षा हो जाती है और उससे जो है जलवायु अलग होगी, लेकिन दूर जाने पर वो जलवाष्प वहाँ तक नहीं पहुँच पाती है, इसलिए वहाँ पर वर्षा कम होती है, तो वहाँ जलवायु अलग पाई जाएगी। तो इस तरह से जैसे ही सागर तट से दूरी बढ़ती जाएगी वैसे ही जो बारिश है उसमें कमी तथा जलवायु में विषमता, जो तापमान में विषमता है वो अधिक पाई जाएगी, लेकिन सागर के तट पर तापमान में विषमता कम पाई जाती है। अगला है सागर तल से ऊंचाई। अगला पॉइंट ये है कि सागर तल से ऊंचाई, जैसे ही हम किसी के सागर तल के इस पॉइंट से अगर ऊपर बढ़ते हैं तो तापमान में कमी होती जाती है। जैसा कि क्षोभ मंडल का नियम है कि जिस तरह से जब हम धरातल से ऊपर उठेंगे तो एक सौ पैंसठ मीटर ऊंचाई पर जैसे ही पहुंचेंगे तो एक डिग्री सेल्सियस तापमान की जो है वो कमी हो जाएगी एक सौ पैंसठ मीटर पर। तो एक सौ पैंसठ मीटर पर एक डिग्री तापमान में कमी होगी और ये जैसे ही ऊंचाई सागर तल से ऊपर उठते चली जाएगी वैसे ही तापमान में कमी होती चली जाएगी। यही वजह है कि विषुवत रेखा के सहारे किलिमंजारो पर्वत के ऊपर बर्फ जमा हुआ मिलता है। अगला प्रश्न है कि अगला हमारा पॉइंट है जो जलवायु को प्रभावित करेगा वो है पवनों की दिशा। अब यहाँ पर पवनों की दिशा भी जलवायु को प्रभावित करती है, यानी कि जब पवनें सागर तल से सागर से स्थल भाग की ओर जाती हैं तो अपने साथ नमी ले जाती हैं और यहाँ पर बारिश करती हैं। वहीं जब ये पवनों की दिशा स्थल से सागर की ओर होगी तो वो सूखी होंगी और वहाँ पर बारिश नहीं होगी। तो इस तरीके से ये सागर, ये पवनों की जो दिशा है वो भी हमारी जलवायु को बहुत अधिक प्रभावित करती है। अगला पॉइंट है कि सागरीय जल धाराओं का प्रभाव, यानी सागर में जो जल धाराएँ चलती हैं वो भी स्थल खंड पर जलवायु को परिवर्तित कर देती हैं। इसको धाराओं का प्रभाव हमारे जो विश्व में है वो दो जगह पर बहुत ही प्रमुखता से देखा जा सकता है। जैसा कि हम लोग जानते हैं कि ब्रिटेन, ग्रेट ब्रिटेन की तरफ जो एक गर्म जल की धारा अफ्रीका से होती हुई उत्तरी अमेरिका के सहारे एक गर्म जल की धारा जो बहकर जाती है और वो धारा ग्रेट ब्रिटेन की तरफ यानी यूरोपीय देशों की तरफ जो जाती है तो उस धारा के प्रभाव से यूरोपीय देशों में जलवायु में परिवर्तन होता है और वहाँ शीतकाल में उन्हीं अक्षांशों में अन्य जगह जो है वो बर्फ़ जम जाती है। लेकिन उस यूरोपीय क्षेत्र में यानी ग्रेट ब्रिटेन की तरफ जो वहाँ का जो तट है वो हमेशा खुला रहता है और वहाँ पर हर समय जो जहाज़ों की आवाजाही साल भर बनी रहती है, क्योंकि वहाँ पर इस गर्म धारा का प्रभाव इतना होता है कि वहाँ पर बर्फ़ जम नहीं पाता है। वहीं दोस्तों ठंडी धाराओं का प्रभाव पेरू के तट पर जो है वो देखा जा सकता है। वहीं दक्षिणी अफ्रीका में भी देखा जा सकता है कि जहाँ पर ठंडी धारा के प्रभाव से उन अक्षांशों में जो है वो शीत रहती है तथा शीत मरुस्थलीय जलवायु वहाँ पर पाई जाती है। अगला पॉइंट है कि भू आकृति का स्वरूप, और भू आकृति का स्वरूप भी जिस तरीके का होगा यानी कि पृथ्वी पर आकृति जिस तरीके की भू आकृति होगी वैसी ही वहाँ पर जलवायु भी पाई जाएगी। यदि किसी क्षेत्र में पर्वत है और इस पर्वत से यदि इधर से हवा बह रही है तो इस साइड में तो अधिक वर्षा होगी और इस साइड में वर्षा कम होगी, क्योंकि इधर से पवनें चढ़ेंगी और जब इधर से पवनें ये इस साइड में उतरेंगी तो वहाँ पर जलवायु जो है वो गर्म हो जाएगी। यही प्रभाव जो है वो उत्तरी अमेरिका में होता है, जबकि वहाँ पर शीत ऋतु में बर्फ़ जम जाती है और एक पर्वत से उतरने वाली जो हवा है वो उस बर्फ़ को खा जाती है, जिसे चिकून नाम से जानते हैं। इन हवाओं के प्रभाव से ही वहाँ पर जो है वो बर्फ़ नहीं जम पाती है। तो इस तरीके से कई हवाएँ हैं जो कि भू आकृति की वजह से जो है वो प्रभावित करती हैं और हमारे जलवायु को बहुत अधिक प्रभाव पड़ता है और जलवायु में तब्दीली हो जाती है। अगला है वनस्पति का स्वरूप, और वनस्पति का स्वरूप या वनस्पति का जो ढका होना यानी वनाच्छादन होना भी किसी स्थान की जलवायु को प्रभावित करता है। जैसे कि यदि कोई क्षेत्र मरुस्थलीय है और वहाँ पर यदि पेड़ पौधे उगा दिए जाएं और बहुत अधिक पेड़ पौधे जब उग जाएंगे तो उस मरुस्थलीय क्षेत्र में भी मरुस्थलीय जलवायु ना होकर वहाँ पर कुछ आनंददायक जलवायु बन जाती है और वहाँ की जलवायु में कुछ जो है वो गर्मी कम हो जाती है। तो इस तरीके से वनस्पति विहीन क्षेत्रों में जो है वो जलवायु अलग होगी और यदि उसी क्षेत्र में वनस्पतियों का प्रभाव हो जाए तो भी जलवायु में इसका असर पड़ता है। अगला है मानवीय क्रियाएं कलाप, यानी कि मनुष्य भी अब हमारा इतना जो है वो सशक्त हो चुका है कि आज का वर्तमान मानव जलवायु को प्रभावित करने लगा है। यदि मनुष्य के कार्यों द्वारा किसी क्षेत्र विशेष में यदि पेड़ों की बहुत अधिक कटाई कर दी जाती है तो वहाँ पर जलवायु बदल जाती है, और यदि किसी स्थान पर निर्माण कार्य अधिक कर दिया जाता है तो वहाँ की भी जलवायु बदल जाती है। यही कारण है कि महानगरों की जलवायु जो है वो बहुत अधिक गर्म हो जाती है और उन क्षेत्रों में जो है वो ग्रीष्म गुंबद के नाम जैसी स्थिति बन जाती है और वहाँ पर बहुत अधिक जो है वो ग्रीन हाउस प्रभाव होता है और गर्मी भी अधिक होती है। यानी एक ही अक्षांश पर यदि कहीं पर नगर के विकास हो गया या इंडस्ट्रियल एरिया है तो वहाँ पर गर्मी अधिक होगी तथा जहाँ पर मैदानी क्षेत्र है वहाँ पर गर्मी कम होगी। तो दोस्तों, इस तरीके से आज हमने देखा ये कि किसी स्थान पर जलवायु को प्रभावित करने वाले कौन-कौन से कारक हैं। तो दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप हमारे वीडियो से जुड़े रहने के हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दें और यदि अच्छा ना लगा हो तो डिसलाइक करें और कमेंट बॉक्स में बताएं कि क्या कमी रह जाती है, हम शीघ्र ही उस कमी को पूरा कर लेंगे। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।